हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों, आपने YouTube की बहुत ही शानदार वीडियो पर क्लिक कर दिया है। आपका RAJASTHAN PTET का exam समाप्त हो चुका है 8 सितंबर का। दोस्तों, आज का पूरा paper मैं आपको सोल्व कराऊंगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो EXAM 4U channel को सब्सक्राइब कर कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि आपको यहाँ पर पूरा paper सोल्व देखने को मिलता रहे, हर शिफ्ट का एनालिसिस समय पर आपको देखने को मिलता रहे। ऑल गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन आप EXAM 4U channel पर कर सकते हैं, तो आप चैनल के साथ बने रहें। वीडियो को शेयर जब सभी के पास कर देना, जितने भी आपके फ्रेंड है जिसने RAJASTHAN PTET का paper दिया है। तो बात कर लेते हैं दोस्तों, क्या क्या क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं आज। एक क्वेश्चन था, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2021 में भारत की रैंकिंग क्या रही? भारत जो है 40वें स्थान पर रहा है। मुख्यालय का अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक का जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थापना हुई थी 14 जुलाई 1967 में। नेक्स्ट देख लेते हैं, 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड चैम्सफोर्ड था, और यह कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड। नेक्स्ट था दोस्तों, असम के लाल चावल को किस देश में निर्यात किया गया है? संयुक्त राज्य अमेरिका में निर्यात किया गया है असम के लाल चावल को। नेक्स्ट देख लेते हैं, बाज की चाल कितनी होती है? 320 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड होती है बाज की। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं गाइज, वर्ष 2020 का गांधी शांति पुरस्कार किसे दिया गया था? तो गाइज वर्ष 2020 का गांधी शांति पुरस्कार दिया गया शेख मुजीबुर रहमान को। आपका राइट आंसर था, ऑप्शन में दे रखा था। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हो रही है तो जल्दी से सभी लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों के पास शेयर भी कर दें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं EXAM 4U channel पर, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन भी करते हुए चलेंगे, ताकि आपको यहाँ पर हर एक शिफ्ट का एनालिसिस समय पर देखने को मिलता रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन था, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कौन सी नदी बहती है? कलपोंग नदी बहती है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में। आपका राइट आंसर था कलपोंग नदी। नेक्स्ट देख लेते हैं गाइस, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? यह विज्ञान और प्रौद्योगिकी से संबंधित है शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं गाइस, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ की स्थापना कब की गई थी? वर्ष 1985 में की गई थी दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ की स्थापना। वीडियो अच्छी लग रही है तो जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें अपने सभी दोस्तों के पास, और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। और गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन आप EXAM 4U channel पर कर सकते हैं। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था, भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? 1942 में हुआ था, ऑप्शन में दे रखा था। एक क्वेश्चन आया था, पानीपत का प्रथम युद्ध किसके बीच में होता? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था दोस्तों, और 1526 ईस्वी में।
नेक्स्ट था, किस मंत्रालय ने कोविड 19 पर जन आंदोलन अभियान शुरू किया है? तो अब आयुष मंत्रालय ने कोविड 19 पर जन आंदोलन अभियान शुरू किया है। आपका राइट आंसर था आयुष मंत्रालय। एक क्वेश्चन था, अल्पसंख्यक समुदाय किस अनुच्छेद से संबंधित होता है? तो यह अनुच्छेद 20 से संबंधित होता है अल्पसंख्यक समुदाय। नेक्स्ट क्वेश्चन था, मिशन इंद्रधनुष योजना किससे संबंधित है? स्वास्थ्य टीकाकरण से संबंधित है दोस्तों मिशन इंद्रधनुष योजना। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लग रही है तो जल्दी से सभी लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आपसे ही हमें मोटिवेशन मिलता है। आपके लिए हम डेली एनालिसिस लेकर आते हैं, 100% सटीक एनालिसिस आप EXAM4U चैनल पर देख सकते हैं। तो आप चैनल के साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन जरूर कर लें। नेक्स्ट था, सिक्किम को राज्य का दर्जा किस संशोधन के तहत मिला? 36वें संविधान संशोधन के तहत मिला था, जो हुआ था 1975 में। नेक्स्ट था, विश्व वन्यजीव दिवस यानी वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे कब मनाया जाता है? 3 मार्च को मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन आपका पूछा गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं, Indira Gandhi centre for atomic research किस राज्य में? तमिलनाडु में। तमिलनाडु आपका राइट आंसर था। नेक्स्ट था, वर्ष 1870 में भारतीय सुधार संघ के संस्थापक कौन थे? केशव चंद्र सेन थे भारतीय सुधार संघ के संस्थापक। नेक्स्ट था दोस्तों, विश्व की प्रथम ग्रीन मेट्रो का दर्जा किसे दिया गया है? दिल्ली मेट्रो को दिया गया है विश्व की प्रथम ग्रीन मेट्रो का दर्जा, आपका राइट आंसर था। नेक्स्ट देख लेते हैं, न्यूटन फिल्म में किसने मुख्य भूमिका निभाई? राजकुमार राव ने मुख्य भूमिका निभाई न्यूटन फिल्म में, आपका राइट आंसर था राजकुमार राव। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं गाइस, अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम कब बनाया? 1835 ईस्वी में बनाया। अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम, आपका राइट आंसर था 1835। नेक्स्ट देख लेते हैं गाइस, जम्मू कश्मीर राज्य के नए राज्यपाल कौन बने हैं? मनोज सिन्हा बने हैं। जम्मू कश्मीर राज्य के नए राज्यपाल ऑप्शन में दे रखा था मनोज सिन्हा, आपका राइट आंसर था। एक क्वेश्चन पूछा था दोस्तों, चार संख्याएं दे रखी है, इनके गुणनफल में इकाई का अंक कौन सा होगा? तो छह सौ अट्ठावन में 8 है इकाई का अंक, पाँच सौ उनतालीस में 9 है, चार सौ छिहत्तर में 6 और 312 में 2। नौ आठ होता है बहत्तर गुणा छः दूनी बारह, इकाई का अंक बहत्तर में है 2, 12 में है 2, 2 गुणा 2 आप करोगे तो आपका आ जाएगा 4। अगर आप इन संख्याओं का गुणनफल करोगे यानी मल्टीप्लाई करोगे तो उसमें इकाई का अंक आएगा 4। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस तरह से आपको ये क्वेश्चन सोल्व करना था। I hope आपके सॉल्यूशन भी समझ में आ गया होगा। एक क्वेश्चन आया था मेरे प्यारे दोस्तों, यदि आप एक पंक्ति में एक छोर से नौवें व्यक्ति और दूसरे छोर से ग्यारहवें व्यक्ति है तो पंक्ति में कितने व्यक्ति है ये आपको बताना था। वीडियो अच्छी लग रही है तो जल्दी से सभी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते हुए चलेंगे। वीडियो को फैला दें अपने सभी दोस्तों के पास जिसने भी RAJASTHAN PTET का एग्जाम दिया है। ये एक पंक्ति है, एक छोर से आप नौवें व्यक्ति है, दूसरे छोर से आप ग्यारहवें व्यक्ति है, तो पंक्ति में कितने व्यक्ति है? नौ प्लस ग्यारह करोगे। आपकी पोजीशन जो है दोनों साइड से ऐड है, एक साइड से आप सब्ट्रैक्ट कर दोगे, नौ और ग्यारह बीस, बीस में से एक सब्ट्रैक्ट करोगे उन्नीस, तो पंक्ति में उन्नीस व्यक्ति थे। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर था। इस तरह से आपको ये क्वेश्चन सोल्व करना था।
नेक्स्ट था, किसी संख्या को बावन से भाग देने पर शेषफल पैंतालीस प्राप्त होता है। यदि इसी संख्या को तेरह से विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या होगा? तो बावन को भाग देने पर पैंतालीस जो है शेषफल प्राप्त होता है, तो आपको क्या करना था, पैंतालीस को भाग करना था तेरह से, तेरह तीन उनतालीस होता है। रिमाइंडर कितना बच गया, छः, यही हमें बताना था। शेषफल आपका छः बच जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट था दोस्तों एक क्वेश्चन, दो संख्याएं तीन और चार के अनुपात में है, उनका एलसीएम चौरासी है, तो उनमें से बड़ी संख्या क्या है ये आपको बताना था। तीन और चार का अगर आप एलसीएम देखोगे क्या आएगा, बारह। बारह की वैल्यू हमें किसके बराबर दे रखी है, चौरासी के बराबर। एक की वैल्यू क्या आ जाएगी, बारह से भाग कर दोगे बारह सते चौरासी। बड़ा अनुपात क्या है, चार। चार के गुना सात से कर दोगे चार सत्तू अट्ठाईस आ जाएगा, तो बड़ी संख्या आ जाएगी आपकी अट्ठाईस। इस तरह से आपको एक क्वेश्चन सोल्व करना था, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर था। मेरे प्यारे मित्रों, अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हो रही है तो जल्दी से सभी लाइक कर दें, आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। हम डेली एनालिसिस आपके लिए लेकर आते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ऑल गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन आप EXAM4U चैनल पर कर सकते हैं। एक क्वेश्चन था, 300 मीटर लंबी ट्रेन 900 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 40 सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन की गति क्या है ये आपको बताना था। 900 मीटर लंबा तो प्लेटफॉर्म है, तो ट्रेन जो प्लेटफॉर्म को पार करेगी पहले प्लेटफॉर्म का डिस्टेंस ट्रेवल करेगी, फिर अपने जो ट्रेन की डिस्टेंस है यानी ट्रेन की लेंथ है वो पार करनी पड़ेगी। यानी टोटल डिस्टेंस अगर आप देखोगे 300 प्लस 900 1200 मीटर उसे ट्रेवल करना पड़ेगा। टाइम दे रखा है हमें 40 सेकंड। डिस्टेंस होता है, स्पीड होता है आपका डिस्टेंस अपॉन टाइम, यानी बारह सौ बटे चालीस। यहाँ से आप निकालोगे स्पीड आपकी आएगी मीटर पर सेकंड में, हमें बताना है किलोमीटर पर आवर में, तो अठारह बटे पाँच से गुणा कर देंगे। जीरो से जीरो कैंसिल आउट, चार से कट जाएगा आपका तीस बार, पाँच से तीस कट जाएगा छः बार, छः गुणा अट्ठारह आप करोगे तो एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड आ जाएगी। ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आपके राजस्थान पीटेट का जो पेपर हुआ है आठ सितंबर का, जो उससे रिलेटेड हमारे पास आपके जो भी क्वेश्चन है मैंने इस वीडियो में आपको कवर कराए हैं। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हुई है तो जल्दी से लाइक कर दें, अपने सभी फ्रेंड्स के पास शेयर कर दें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से EXAM4U चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें, ताकि आपको यहाँ पर हर एक एग्जाम का हर एक शिफ्ट का एनालिसिस समय पर देखने को मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।